Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज एक ऐसे अमृत फल के बारे में जानकारी दे रही हूं दोस्तों, जिसे कहा जाता है सौ रोगों की एक दवा आंवला। जी हाँ दोस्तों, गूसबेरी आंवला, जिसका आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा महत्व है। हमारी सेहत के लिए, हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए, साथ ही साथ हमारी ब्यूटी के लिए आंवले का प्रयोग जरूर करें। आज इस वीडियो में आंवले से संबंधित सारी जानकारी दूंगी, किस तरह से आंवले का रस बनाना है, किस तरह से ब्यूटी में आंवले का प्रयोग करना है, दोस्तों सारी चीज़ें बताऊंगी। बालों के झड़ने से परेशान हैं, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, बाल उम्र से पहले सफ़ेद हो रहे हैं और आपने बहुत सी रेमेडी ट्राई कर चुकी है दोस्तों, तो आज जो मैं चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगी उसे ट्राई ज़रूर करें। हेयर फॉल रुकेगा, बालों की ग्रोथ अच्छी होगी, बाल काले घने मजबूत होंगे। साथ ही साथ आंवला जो होता है हमें चर्म रोगों से भी बचाता है। दांत खाज खुजली में भी यदि आप आंवले के तेल का इस्तेमाल करते हैं तो कई चर्म रोग भी दूर होते हैं। हेल्थ की बात करें दोस्तों, स्वास्थ्य की बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया कि यह एक अमृत की तरह माना जाता है, इसीलिए तो बहुत सी आयुर्वेदिक दवाइयों में आंवले के फल का, आंवले की पत्तियों का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो आंवले की यदि ताज़ी ताज़ी पत्तियां मिले तब तो कहना ही क्या। दोस्तों, आंवले का फल तो साल में चार महीने ही आता है, परंतु आंवले की पत्तियां पूरे साल भर हमें मिलती हैं। तो चलिए अब मैं बताती हूँ आपको आंवले का इस्तेमाल कैसे करना। आप चाहें तो रोज एक आंवले का रस जरूर लें। वैसे तो बाजार में भी आपको बॉटल में आंवले का रस मिल जाता है जो कि साल भर तक अच्छा रहता है, परंतु दोस्तों फिर भी बाजार वाले आंवले के रस में कुछ ना कुछ तो प्रिजर्वेटिव रहता है, केमिकल तो रहते हैं। फ्रेश आंवले के रस की, जूस की बात ही अलग है। यदि आप रोज़ एक आंवला खाते हैं तो कई बीमारियों से आप बच सकते हैं और कोई बीमारी हो भी जाती है दोस्तों तो वह बहुत आसानी से क्योर हो जाती है आंवले का सेवन करने से। एक बेहत मतलब आप कह सकते हैं बहुत ही बेहतरीन औषधि है आंवला। किसी ना किसी रूप में आंवले का प्रयोग जरूर करें। आंवले का अचार खाते हैं बहुत से लोग, मुरब्बा बनाते हैं, बहुत लोग आंवले की खट्टी मीठी सुपारी बनाते हैं। और खट्टी मीठी सुपारी बनाने के मेरे चैनल पर दो वीडियो हैं। मैंने आंवले की सुपारी बनाने के बहुत ही अच्छे वीडियो शेयर किए हैं दोस्तों, ज़रूर देखें। और ठंड के मौसम में तो बहुत अच्छा मार्केट में आंवला आता है और अभी कम से कम चार महीने ये मार्केट में रहेगा, ज़रूर इसे बनाकर रखें। आंवला हमारे शरीर में लगाने में जितना फ़ायदेमंद है उससे कई गुना ज़्यादा खाने में फ़ायदेमंद है। हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है। जब हमारा पाचन अच्छा होता है दोस्तों तो कई बीमारियां अपने आप ही दूर हो जाती हैं। कॉन्स्टिपेशन नहीं रहेगा तो बवासीर की परेशानी, पाइल्स की परेशानी भी नहीं रहती है, क्योंकि पेट हमारा साफ रहता है। ऐसा कहा जाता है दोस्तों आंवले की गुठली भी बहुत उपयोगी होती है। यहाँ पर मैंने दो आंवले काटे हैं, आप देख सकते हैं। ऐसा बोलते हैं कि गुठली को कूटने से, तोड़ने से इसमें से एक बीज निकलता है काले रंग का। यदि उस बीज को हम खाते हैं तो हमारी आँखों की रोशनी बढ़ती है, आँखों की कई बीमारियाँ दूर होती हैं। जिन्हें मोतियाबिंद की परेशानी है, उन्हें भी आंवले का रस, आंवले का सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो इस गुठली को थोड़ा अभी आंवला कच्चा है, पका नहीं है, पके हुए आंवले में काले रंग का बीज निकलता है दोस्तों, उस बीज को खाने भी कहा जाता। अमृत फल है ये। आंवले का रस बनाने के लिए आप चाहें तो आंवले को काट लें, ग्राइंडिंग जार में डालकर अच्छा बढ़िया ग्राइंड कर लें, पेस्ट बना लें, छान कर उसका ताज़ा रस बना लें। थोड़े से पानी के साथ मिक्स करके ही आंवले का रस लेना है, डायरेक्ट ना ले, पानी के साथ मिक्स करें, चाहे तो चुटकी भर काला नमक डाल दें। आंवले का रस लेने से हमारा दिल स्वस्थ रहता है, हृदय रोग की बीमारी टल जाती है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रखता है, गंदे खून को साफ करता है। बहुत से लोग आंवले के रस में थोड़ा सा एक चम्मच शहद मिलाकर लेते हैं। यदि आप चाहें तो शहद मिलाएं, डायबिटिक पेशेंट हैं तो शहद ना मिलाएं। डायबिटिक पेशेंट को भी आंवले का रस जरूर लेना चाहिए। फ्रेश आंवले की बात ही अलग होती है, फ्रेश जूस की बात ही अलग होती है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है आंवला, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं, इसीलिए तो त्वचा संबंधित कई रोगों को ठीक करता है आंवले का तेल, आंवले का रस। आंखों की रोशनी बढ़ती है। यदि आंवला खाते हैं दोस्तों या रस पीते हैं तो कील मुहासे या चेहरे के दाग धब्बों से आपको निजात मिलेगी, चेहरे में चमक आती है और बालों में लगाने से बाल काले घने मजबूत होते हैं। हमारे हृदय को स्वस्थ रखता है और आंवले का सेवन करने से चेहरे पर रिंकल्स नहीं आती हैं, उम्र का पता ही नहीं चलता है। पैंसठ की उम्र में भी आप पैंतीस के दिखाई देंगे दोस्तों, यदि डेली एक आंवले का सेवन करते हैं तो। आंवले को पीस के आप इसका रस निकालें, आंवले को कद्दूकस करके आप इसका जूस निकाल सकते हैं और इसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर रोज लें। सुबह खाली पेट लेने से और भी फायदा मिलता है। नहीं मिल, आप सुबह नहीं ले पाते हैं तो आप किसी भी टाइम पर लें, परंतु लें जरूर। कुदरत का एक तोहफा है आंवला। कई बीमारियां खत्म होती हैं दोस्तों। कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी को भी बढ़ने से रोकता है आंवले का सेवन। हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और छोटी मोटी बीमारियां, सर्दी खांसी जुकाम हमें होने ही नहीं पाते हैं दोस्तों। ये इतना फायदेमंद है। बालों में आंवले का रस लगा लेंगे, बाल काले घने मजबूत होंगे, गंजेपन की समस्या को दूर करता है, डेंड्रफ की समस्या को दूर करता है। तो आंवले को छानने के बाद इसका ये जो वेस्ट बचा है दोस्तों, फेंके ना, आप चाहें तो इसे सुखा लें और आंवले का पाउडर भी बना सकते हैं। तो कुदरत का अनमोल तोहफा है, आप इसे लेंगे ना त्वचा में बहुत अच्छी चमक आएगी दोस्तों। ये देखिए पानी मिला लिया है मैंने, अब आप इसे लें। इसकी पत्तियों का भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं दोस्तों। बालों में पत्ती लगाने से सफ़ेद बाल जड़ से काले होते हैं, इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। और आयरन होता है इसमें भरपूर मात्रा में, जिन्हें खून की कमी है उन्हें भी लेना चाहिए। चुटकी भर नमक डालें, आप चाहें तो यहाँ पर काला नमक भी डाल सकते हैं और अच्छा रहेगा, आपको टेस्टी लगेगा, आप पी लेंगे। बहुत से लोग शहद डालते हैं तो नमक डाल लें। और साथ ही साथ दोस्तों इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन होता है, बहुत से मिनरल होते हैं, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है, विटामिन सी का खजाना है आंवले का रस, विटामिन ए होता है, इसीलिए हमारे आंखों के लिए फ़ायदेमंद है। बालों में तेल कैसे बनाएं? एक आंवले को बारीक बारीक काट लिया है, एक बॉटल में मैंने सरसों का तेल डाला है, आप चाहें तो नारियल का तेल भी डाल सकते हैं। आंवले की स्लाइस डालकर रख दी है। इस तेल को पाँच दिन तक के धूप में अच्छी तरह से रखें, पका लें। धूप की गर्मी से तेल पक जाएगा, आंवले के सारे पोषक तत्व इस ऑयल में आ जाएंगे। इस शुद्ध आंवले के तेल को, इस हर्बल ऑयल को बालों पर लगाएंगे तो हेयर फॉल रुकेगा, बाल काले घने और मजबूत होंगे। तो आंवले का तेल भी लगाएं। एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती, इस तेल से जोड़ों की मसाज करेंगे, घुटनों में या जहां भी जोड़ों में हड्डियों में दर्द है, हड्डियों के दर्द को भी कम करता है आंवले का तेल। तो मसाज के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है दोस्तों। आ, मतलब फंगल इन्फेक्शन को भी दूर करता है। इस तेल से यदि स्कैल्प की मसाज करेंगे, रूसी, जूं और लीख की समस्या को भी दूर करता है। जिन्हें अर्थराइटिस है उन्हें भी आंवले के तेल से मालिश जरूर करना चाहिए, बहुत ही फायदेमंद है। हमारे दिल दिमाग को ठंडक देता है आंवले का सेवन। आंवला लेने से स्ट्रेस कम होता है और हमारे दिमाग को ठंडक मिलती है। तो बहुत से गुण हैं दोस्तों, इसीलिए मैंने आपको बोला सौ रोगों की एक दवा है आंवला। तो आंवले का सेवन जरूर करें, ठंड के मौसम में बहुत अच्छा मार्केट में आता है। चेहरे पर फर्क पड़ेगा, चेहरे के रिंकल्स, झुर्रियाँ दूर होंगी, पिगमेंटेशन को दूर करता है, एसिडिटी, गैस और कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है आंवले का सेवन। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें दोस्तों, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा।